भारत में हुए इस साल इलेक्शन काफी चर्चा और विवाद का विषय बने रहे, खासकर West Bengal को लेकर। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्यों West Bengal फिर से चर्चा का विषय बन रहा है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Raman Deep, welcome to my channel. West Bengal चर्चा का विषय फिर से अपनी विधान परिषद को लेकर बना हुआ है। West Bengal की तृणमूल कांग्रेस ने स्टेट में legislative council को अप्रूव दे दिया है। बता दें कि विधान परिषद यानी legislative council को लेकर पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में वादा किया था। ऐसा नहीं है कि West Bengal में कभी विधान परिषद थी नहीं। हम आपको बता दें कि West Bengal में विधान परिषद 50 साल पहले लेफ्ट की कोalition गवर्नमेंट द्वारा abolished कर दी गई थी। करंटली सिर्फ छह राज्यों में विधान परिषद है: बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक। जम्मू कश्मीर से 370 हटने के बाद अब वहां भी विधान परिषद नहीं है। आपको यह भी क्लियर कर दें कि विधान परिषद को बनाना पूरी तरह से स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में नहीं है। स्टेट गवर्नमेंट को विशेष बहुमत से विधान परिषद को अप्रूव करना होता है और उसके बाद केंद्र में parliament साधारण बहुमत पास करके विधान परिषद को अप्रूव करती है। विधान परिषद का बनना अगर देखा जाए तो parliament के हाथ में ही होता है। स्टेट का मुख्यमंत्री विधानसभा और विधान परिषद का मेंबर हो सकता है। जैसे उत्तर प्रदेश में yogi Aditya Nath ने जब चीफ मिनिस्टर के लिए अपना संसद में स्थान छोड़ा तो उन्हें यूपी में विधान परिषद का सदस्य बनाया गया ताकि वो चीफ मिनिस्टर के लिए वैलिड हो। अब Mamta Benerji की पार्टी तो जीत चुकी है, परंतु खुद वो इलेक्शन हार चुकी है। अब ऐसे में छह महीने के अंदर उन्हें विधानसभा का मेंबर बनना पड़ेगा, जिसके लिए उन्हें इलेक्शन फिर से लड़ना पड़ेगा। हाँ, अगर स्टेट में पहले से ही विधान परिषद होती तो उन्हें ज़्यादा दिक्कत का सामना ना करना पड़ता। अब देखते हैं कि central government विधान परिषद को कब अप्रूवल देती है या फिर Mamta Benerji को फिर इलेक्शन लड़ना पड़ेगा। इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.